हेलो दोस्तों दोस्तों आज की इस वीडियो में आपका स्वागत है और आज एक स्पेशल ड्रोन की हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं जो कि हाल ही में लॉन्च हुआ है, न्यू ड्रोन है बिल्कुल। और यहाँ पर ये जो ड्रोन है ये इस बैग के अंदर ही आता है, ये बैग हमें इसी के साथ मिलता है, यही इसका बॉक्स है। तो यहाँ पर इसकी पैकिंग मुझे बहुत अच्छी लगी है क्योंकि ये बॉक्स बहुत ही अच्छे मटेरियल से बनाया हुआ है और बहुत ही अच्छा बैग है। तो अभी आप देख सकते हैं कुछ इस तरीके से हमारा ड्रोन इसके अंदर रखा होता है, बहुत अच्छी पैकिंग है इसकी। तो चलिए अभी सभी चीज़ों को मैं पहले बॉक्स से बाहर निकाल लेता हूँ, उसके बाद एक एक करके आपको सभी चीज़ें दिखाऊंगा। तो देख सकते हैं हमने सभी चीज़ें बॉक्स के बाहर निकाल ली हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाते हैं दो मैनुअल्स। यहाँ पर जो पहला मैनुअल है वो आपका कैमरा मैनुअल है, मतलब आपके ड्रोन के कैमरा का मैनुअल, जिसमें आपको एक क्यूआर कोड मिलता है जिसे स्कैन करके आप इसकी कैमरा ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं, जिसके थ्रू आपका जो कैमरा है ड्रोन का वो आपके मोबाइल पे वाईफाई के थ्रू दिखाई देगा। देख सकते हैं यहाँ पर आपके मोबाइल में जो ऐप होगी उसके सारे फंक्शंस के बारे में अच्छे तरीके से बताया हुआ है। तो कैमरा मैनुअल बहुत ही अच्छा है। बाकी यहाँ पर अभी देख लेते हैं हम इसका जो ड्रोन का फ्लाई मैनुअल है, यानी ड्रोन और रिमोट का जो मेन मैनुअल है वो ये है। इसमें आपको ड्रोन कैसे फ्लाई होता है, रिमोट कैसे काम करता है, बैटरी कैसे इंस्टॉल करनी है, सब कुछ बहुत अच्छी तरीके से बताया होता है। जैसे कि यहाँ देख सकते हैं एक एक करके की के बारे में बताया है, यहाँ पर बैटरी इंस्टॉलेशन के बारे में, और यहाँ पर आपको ऊपर नीचे कर करके दिखाया है कि कौन सी की से क्या होगा। और पीछे की साइड में आपको यहाँ पर एसेसरीज़ के बारे में बताया है। तो इस मैनुअल में काफ़ी अच्छी तरीके से डिटेल में बताया हुआ है चीज़ों को। और यहाँ पर अगर आप देखते हैं तो एक एक नंबर से बताया हुआ है कि कौन सी की क्या काम करेगी। ठीक है, तो चलिए अभी इस मैनुअल को साइड में रखते हैं और बाकी चीज़ें मैं आपको आगे बताऊंगा। तो यहाँ पर मिलता है हमें एक पैकेट। तो चलिए पैकेट से पहले सभी चीज़ों को बाहर निकालते हैं, उसके बाद एक एक करके मैं आपको चीज़ों को दिखाता हूँ। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको चार प्रोपेलर गार्ड्स देखने के लिए मिल जाते हैं। इससे आपके ड्रोन की प्रोपेलर काफ़ी हद तक सेफ रहती है। बाकी एक स्क्रू ड्राइवर आपको देखने के लिए मिल जाता है जिससे आप ड्रोन को रिपेयर वगैरह कर सकते हैं। और यहाँ पर मिलती है आपको 3.7 वोल्ट अठारह सौ एम एच की बैटरी, जो कि काफ़ी बड़ी बैटरी है। और यहाँ पर देख सकते हैं इस बैटरी में है यहाँ पर चार्जिंग पोर्ट और ये है इसकी ड्रोन से कनेक्ट होने वाली पिन। तो चलिए अभी इसे भी हम नीचे रख देते हैं। और बाकी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल जाती हैं दो एक्स्ट्रा प्रोपेलर्स। इनका यूज़ आप तब कर सकते हैं जब आपके ड्रोन की प्रोपेलर डैमेज हो जाएंगी, लेकिन ये चार होनी चाहिए थी, ये केवल हमें दो ही एक्स्ट्रा मिली हैं। बाकी यहाँ पर मिलता है एक USB to micro USB आपको चार्जर, देख सकते हैं। तो चलिए अभी फ़िलहाल इसे भी नीचे रख देते हैं। अभी मैं आपको दिखा देता हूँ इसका रिमोट। तो यहाँ पर आप रिमोट को देख सकते हैं। रिमोट इसके ऊपर के एंटीनों को हम खोल लेते हैं जिससे इसकी रिमोट की रेंज जो है काफ़ी ज़्यादा एक्सटेंड हो जाती है। बाकी यहाँ पर ये जो बटन्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये हैं सारे ट्रिम्स बटन। बाकी इसकी जो जॉयस्टिक है इसमें दो जॉयस्टिक मिलती हैं आपको। पहली वाली जॉयस्टिक से आप ड्रोन को अप डाउन लेफ्ट रोटेट या राइट रोटेट कर सकते हैं। सेकंड वाली से फॉरवर्ड बैकवर्ड लेफ्ट या राइट कर सकते हैं। बाकी यहाँ पर इंडिकेटर लाइट है और इसके नीचे ऑन ऑफ का बटन मिल जाता है। और यहाँ पर से देखेंगे ऊपर की साइड में तो आपको स्पीड का बटन मिल जाता है।
और उसके ऊपर हैंडलेस मोड का, और यहाँ पर सिक्स एक्सिस जायरो का, और यह है थ्री सिक्सटी फ्लिप का। ठीक है, इसके पीछे की साइड में अगर आप देखते हैं तो यहाँ पर डलती है इसकी बैटरी, और नीचे की साइड में अगर आप देखते हैं तो यहाँ होता है इसका मोबाइल स्टैंड। इसमें आप लगा सकते हैं अपने मोबाइल को, जिसमें आपके ड्रोन के कैमरा की लाइव फुटेज आपको आपके मोबाइल में दिखाई देगी। तो चलिए रिमोट मैंने आपको अच्छे तरीके से दिखा दिया, आप देख लेते हैं इस ड्रोन को। तो ड्रोन आप देख सकते हैं काफ़ी प्यारा सा ये छोटा सा ड्रोन है। आ, मतलब फोल्डेबल है तो छोटा सा ही लगता है देखने में। अभी आप देख सकते हैं मेरे पूरे हाथ में ही आ रहा है। और यहाँ पर सुपर टॉय की इसमें ब्रांडिंग की गई है ऊपर की साइड में। और जब इसे आप कुछ इस तरीके से अनफोल्ड करते हैं तो इसका साइज़ काफ़ी बड़ा हो जाता है, यानी एक नॉर्मल ड्रोन जितना ही ये बड़ा हो जाता है। तो अब आप देख सकते हैं ये काफ़ी ठीक ठाक साइज़ का ड्रोन हो गया है, यानी आप इसे मिनी तो नहीं कह सकते। और लुकिंग इसकी भाई साहब एकदम कमाल की है, क्योंकि ये मुझे डी जे आई के ड्रोन जैसी फीलिंग दे रहा है। और यहाँ पर सामने की साइड इसमें एलईडी लाइट्स हैं और ये इसका कैमरा है जिस पे लिखा भी है camera drone photo and video. यहाँ पर ड्रोन प्रो लिखा हुआ है और बाकी मटेरियल क्वालिटी इसकी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है, मुझे काफ़ी अच्छी लगी। बाकी यहाँ पर नीचे और यहाँ पर ब्लू कलर की लाइट है और सामने लाइट है। बाकी ये है इसका ऑन ऑफ का बटन। यहाँ पर इसे जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो इसकी सारी लाइटें जल जाएंगी। देख सकते हैं कितने अच्छे तरीके से इसमें लाइटिंग लगाई गई है, एकदम प्रोफेशनल ड्रोन ये लग रहा है देखने में। तो चलिए फ़िलहाल मैं इसे ऑफ कर देता हूँ। और यहाँ देखेंगे तो इसकी प्रॉपर क्वालिटी जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। और दोस्तों बात करें ड्रोन के वेट की तो इसका वज़न इतना ज़्यादा तो नहीं है, ये एक नॉर्मल ड्रोन है और नॉर्मल सा ही वेट है इसके अंदर। जितना मोटा सा ये लग रहा है देखने में इतना भारी नहीं है। बाकी दोस्तों ये एक Dual Camera drone है, एक कैमरा इसमें नीचे की साइड में आपको मिल जाता है और एक कैमरा सामने की साइड में। और यही है इसका वाईफाई एंटीना, जिससे आपकी जो वाईफाई रेंज है वो काफ़ी अच्छी हो जाती है। और यहाँ नीचे की साइड में देख सकते हैं, यहाँ पीछे की साइड में इसकी लगी होती है बैटरी, तो यहाँ से आप इस बैटरी को निकाल सकते हैं। तो ये बैटरी जो है बिल्कुल एक्स्ट्रा हमें मिलती है इसके साथ में। तो यहाँ पर पहले से ही ड्रोन में एक बैटरी लगी हुई थी और ये एक बैटरी हमें एक्स्ट्रा मिली है। तो भाई साहब 3.7 वोल्ट अट्ठारह सौ एम एच की बैटरी हमें दो दो इस ड्रोन के साथ मिल जाती हैं, तो ये बहुत ही अच्छी बात है। तो हमें लगता है कि इसके साथ हमें बहुत अच्छा फ्लाई टाइम मिल जाएगा, यानी मज़ा आ जाएगा। क्योंकि मुझे नहीं उम्मीद थी कि इसके अंदर भी पहले से बैटरी लगी हुई है, तो यार दो दो बैटरी मिल गई तो ये तो बहुत ही अच्छी बात हो गई। तो चलिए अभी प्रोपेलर गार्ड्स को हम अपने ड्रोन में लगा लेते हैं और देख सकते हैं हमने अपने प्रोपेलर गार्ड्स को जो है ड्रोन में लगा लिया है। और अब आप इसका साइज़ देख सकते हैं, ये एक काफ़ी बड़ा ड्रोन सा लग रहा है देखने में और काफ़ी प्रोफेशनल सा भी लग रहा है। तो ये ड्रोन लुकिंग में कहीं भी किसी प्रोफेशनल ड्रोन से कम नहीं लग रहा है, एकदम मज़ा ही आ गया मुझे इस ड्रोन को देख करके। तो चलिए ड्रोन मैंने वैसे आपको अच्छे तरीके से दिखा दिया है और बाकी कैमरा टेस्टिंग मैं आपको बाद में दिखाऊंगा और फ्लाइंग टेस्टिंग। बाकी अभी एक काम करते हैं, अपने रिमोट में हम डाल लेते हैं इसकी बैटरी।
तो यहाँ पर इसमें तीन बैटरीज डलती हैं, आप चार्जेबल या नॉन चार्जेबल जो आपके पास हो आप डाल सकते हैं। नॉन चार्जेबल का यहाँ पर मैं यूज़ कर रहा हूँ और ये अगर मैं यूज़ करता हूँ नॉन चार्जेबल तो एक बार डालने पे कम से कम मेरी छः सात महीने ईजिली चल जाएंगी, जबकि मैं ड्रोन को डेली फ्लाई करूँ। और यहाँ पर देख सकते हैं ऑन करते ही इसकी इंडिकेटर लाइट जल जाती है। तो चलिए रिमोट को अभी ऑफ करके नीचे रख देते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि आपको ड्रोन की बैटरी को कैसे चार्ज करना है। तो यहाँ पर ड्रोन की बैटरी को चार्ज करना सिंपल है, आपको इस केबल को इस पोर्ट में लगा देना है और किसी भी यूएसबी चार्जर के थ्रू इसे ईजिली चार्ज कर लेना है। तो चलिए फ़िलहाल इस केबल को इसमें से हटा लेते हैं और इन्हें नीचे रख देते हैं। तो चलिए अब हम अपने ड्रोन की कैमरा ऐप को अपने मोबाइल में डाल लेते हैं। तो यहाँ पर हम अपना मोबाइल लेते हैं और अपने ड्रोन का कैमरा मैनुअल लेते हैं। उसके बाद हमें अपने मोबाइल में क्यूआर स्कैनर को ओपन करना है। अगर आपके मोबाइल में क्यूआर स्कैनर नहीं है तो आप प्ले स्टोर से जाके भी उसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो फ़िलहाल मेरे पास तो है तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। और उसके बाद इसे कुछ इस तरीके से आपको स्कैन करना है। जैसे ही ये स्कैन हो जाएगा आपको एक लिंक मिलेगा, प्रेस करना है इस पर। और जैसे ही आप प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आपके सामने एक साइट खुल जाएगी जिसमें आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, iOS, app store, Android, Google. तो आपको एंड्रॉयड गूगल पे क्लिक करना है, आप सीधे प्ले स्टोर पर आ जाएंगे। और यहाँ पर यह है इसकी एप्लीकेशन RC FPV, आप इसे सीधा सर्च करके भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो मैं पहले से ही डाउनलोड और इंस्टॉल कर चुका हूँ तो मेरा सीधा ओपन का ऑप्शन आ रहा है। तो देख सकते हैं हमने एप्लीकेशन को ओपन कर लिया है और यहाँ पर अभी हमारा जो एप्लीकेशन है वो पूरी तरीके से तैयार है और हमारा रिमोट भी तैयार है और हमारा ड्रोन भी पूरी तरीके से तैयार है। तो अभी एक काम करते हैं, अपने मोबाइल को लगा लेते हैं हम अपने रिमोट में। तो यहाँ पर आपको नीचे की साइड में इसे लगाना है। तो देखिए कुछ इस तरीके से जैसे कि मैं लगा रहा हूँ आपको भी ऐसे ही लगा देना है। तो अभी जो है हमारा सब कुछ तैयार है। अभी हमें क्या करना है, अपने रिमोट के एंटीनों को खोल लेना है। फ्लाई करने से पहले इसके एंटीना ज़रूर खोल लेना क्योंकि इसकी रिमोट की रेंज जो होती है काफ़ी ज़्यादा उसे एक्सटेंड कर देते हैं। तो अभी हमने ड्रोन को भी ऑन कर लिया है, रिमोट को ऑन करते हैं। रिमोट भी ऑन हो चुका है। फर्स्ट वाले जॉयस्टिक को एक बार अप एंड डाउन करते हैं, इससे हमारा रिमोट जो है वो ड्रोन से कनेक्ट हो जाएगा। उसके बाद अपने मोबाइल की वाईफाई सेटिंग में जाएंगे और जैसे ही आप मोबाइल की वाईफाई सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पर आपको आपके ड्रोन के सिग्नल दिख जाएंगे, WiFi HD 4K। आपको इसे कनेक्ट कर देना है और जैसे ही ये कनेक्ट हो जाएगा उसके बाद आपको सिंपल अपने मोबाइल की जो आपने एप्लीकेशन डाउनलोड की थी उसे ओपन कर लेना है। तो देख सकते हैं एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। अब आपको यहाँ सिंपली स्टार्ट पे क्लिक कर देना है और जो आपके ड्रोन का कैमरा है वो आपके मोबाइल पे अच्छे तरीके से शो होने लगेगा। देख सकते हैं हमारा जो ड्रोन का कैमरा है वो हमारे मोबाइल पे आ रहा है। तो इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है, काफ़ी बढ़िया तरीके से ये काम कर रहा है और कोई भी लैग मुझे इसमें नहीं दिखाई दे रहा है।
तो चलिए मोबाइल में आपको कुछ ऑप्शंस दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर इसका मेन ऑप्शन जो है वो है कैमरा बदलने का, यानी आपको अगर सामने वाला कैमरा काम कराना है तो आप इस पर प्रेस कर सकते हैं और दोबारा से इस पर प्रेस करेंगे तो नीचे वाला कैमरा काम करने लगेगा। यानी इसमें दो कैमरे हैं। देखिए अब आ गया इसका नीचे वाला कैमरा प्रेस करते ही, ये है इसका नीचे वाला कैमरा, कुछ इस तरीके से काम करता है। ठीक है, ये भी बढ़िया तरीके से काम कर रहा है, इसमें मुझे कोई लैग नज़र नहीं आ रहा है। बाकी एक काम करते हैं, हम सामने वाले कैमरे पे इसे ले आते हैं। देख सकते हैं आ गया। यहाँ पर है वीडियो का ऑप्शन, यहाँ पर है फ़ोटो का, और ये दोनों जो जाती हैं वो इसके अंदर चली जाती हैं। यहाँ से आप अपने फ़ोटो एंड वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए अभी एक काम करते हैं, मैं आपको ड्रोन को स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। सिंपल है, अब आपका ड्रोन भी पूरी तरीके से तैयार है सारी चीज़ें। अब आपको फर्स्ट वाली जॉयस्टिक को बस थोड़ा सा ऊपर करना है, आपका ड्रोन स्टार्ट हो जाएगा। तो चलिए दोस्तों लेके चलते हैं इसे ग्राउंड में और करते हैं इसकी फ्लाइंग टेस्टिंग और इसका कैमरा टेस्टिंग। तो जैसे कि दोस्तों आप देख सकते हैं मैं ग्राउंड में आ चुका हूं और यहाँ पर मैंने अपने ड्रोन को टेक ऑफ कर लिया है। और भाई साहब इसकी स्टेबिलिटी इतनी कमाल की है ना, एकदम मज़ा ही मेरे को आ गया। इसमें वन की टेक ऑफ तो नहीं मिलता है, लेकिन आपको हाइट सेट मिल जाता है। आप इसे एक बार जितनी हाइट पे ले जाके छोड़ देते हैं ये उसी हाइट पे फ्लाई करता रहता है। यानी इसमें सिक्स एक्सिस जायरो भी आपको मिल जाता है और हैंडलेस मोड आपको देखने के लिए मिल जाता है, जिसकी वजह से ये काफ़ी ज़्यादा स्टेबिलिटी के साथ फ्लाई करता है। तो आप देख ही सकते हैं मुझे इसे फ्लाई करने में कोई भी दिक्कत नहीं आई और काफ़ी ज़्यादा अच्छे से ये फ्लाई कर रहा था। और ग्राउंड में अगर हवा होगी तो आपको इसमें एक्स्ट्रा स्पीड मोड्स देखने के लिए मिल जाते हैं। फर्स्ट स्पीड मोड में ये काफ़ी स्लो फ्लाई करता है, लेकिन काफ़ी बढ़िया तरीके से फ्लाई करता है। सेकंड स्पीड मोड में आप जब इसे फ्लाई कर सकते हैं जब ग्राउंड में थोड़ी बहुत हवा चल रही हो। और थर्ड स्पीड मोड तब यूज़ होता है जब आपके ग्राउंड में बहुत ज़्यादा हवा चल रही हो। उसमें ये हवा की तरफ नहीं जाता, आप जिधर ले जाएंगे उधर ही जाता है, क्योंकि बहुत तेज़ी से स्पीड में फ्लाई करने लगता है। बाकी चलिए दोस्तों इसकी स्टेबिलिटी तो मैंने आपको बता ही दी है, बहुत ही अच्छी है और काफ़ी अच्छी तरीके से ये फ्लाई करता है। इसमें कोई भी दिक्कत नहीं है फ्लाई में, फ्लाइंग मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। बाकी चलिए बात करते हैं इसकी बैटरी की। यहाँ पर दोस्तों इस ड्रोन के साथ आपको 3.7 वोल्ट 1800 एमएएच की दो बैटरी देखने के लिए मिल जाती हैं। जबकि अगर किसी और ड्रोन की बात करें जो कि 5000 के अंडर में आते हैं, उनके साथ आपको 500 या 600 एमएएच की बैटरी मिलती है, वो भी एक ही बैटरी देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पर मुझे इसकी ये बात बहुत अच्छी लगी, इसके साथ दो दो बैटरियाँ मिलती हैं। और यहीं पर दोस्तों इसकी चार्जिंग वगैरह की बात करें तो मैं आपको बता देता हूँ, इसकी जो बैटरी है एक बैटरी चार्ज होने में 25 से 30 मिनट का टाइम ले लेती है और फिर उसके बाद एक बैटरी आपको 8 से 10 मिनट का प्ले टाइम देती है। यानी दो मिन-, दोनों बैटरियाँ मिलके आपको 16 से 20 मिनट का प्ले टाइम दे देती हैं, जो कि काफ़ी बढ़िया प्ले टाइम है।
क्योंकि ये इतना महंगा ड्रोन नहीं है। आपको चार हज़ार के आसपास ये मिल जाएगा, शायद उससे भी कम में मिल जाए अभी, क्योंकि सेल चल रही है तो उसमें ये काफ़ी सस्ता मिल रहा है, यानी सैंतीस सौ कुछ रुपये का ये ड्रोन देखने के लिए मिल जाएगा आपको अभी। और सबसे अच्छी बात है कि इसकी पैकिंग बहुत अच्छी है, आप इसे कहीं भी ले जाएंगे तो इसके साथ आपको कैरी बैग मिलता है जिसमें आप इसे इजीली ले जा सकते हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा पॉइंट मुझे इसका लगा है। बैटरी पॉइंट और इसका जो पैकिंग पॉइंट है वो बहुत ही ज़्यादा कमाल का है और इसकी स्टेबिलिटी भी बहुत अच्छी है। बाकी दोस्तों इसकी रिमोट कंट्रोल रेंज की बात करें तो मैंने अभी तक जितना ऊपर इसे फ्लाई किया है शायद ही किसी ड्रोन को फ्लाई किया होगा, तो इसकी रेंज में कोई भी दिक्कत नहीं है। इसका जो रिमोट है आपको 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में मिलता है। वैसे ज़्यादातर ड्रोन्स का जो रिमोट होता है वो 2.4 गीगाहर्ट्ज़ में ही आता है, लेकिन आ, फिर भी रेंज अलग-अलग होती है ड्रोन्स की। आ, मैंने देखे हैं बहुत सारे मिनी ड्रोन्स जो होते हैं वो मुश्किल से 30 या 20 मीटर की भी रेंज नहीं दे पाते हैं, बहुत थोड़ी सी रेंज होती है उनकी। लेकिन इसमें ऐसा कुछ नहीं है भाई साहब, काफ़ी ज़्यादा रेंज है इसकी। मैंने खुद इसे करीबन ढाई सौ तीन सौ फीट ऊंचाई पे फ्लाई किया है और इजीली बहुत अच्छी तरीके से ये फ्लाई कर रहा था। एक बार भी मेरा इसका सिग्नल नहीं टूटा, बहुत अच्छे से काम कर रहा था। और सबसे ख़ास बात है, ऊपर बहुत ऊंचाई पर भी इसका जो कैमरा है उसकी वाईफाई फुटेज मेरे मोबाइल पर लगातार दिखाई दे रही थी, कोई भी लैग नहीं आया। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं, अगर आपके फ्लाई होते होते ड्रोन काफ़ी ऊंचाई पर है और उसके बाद इसकी बैटरी ख़त्म हो जाती है तो क्या ये ऊपर से डायरेक्ट नीचे गिर जाएगा या फिर आराम आराम से नीचे आएगा? तो ऐसा कुछ नहीं है कि आपका जो ड्रोन है बैटरी ख़त्म होते ही ऊपर से गिर जाता है। ये बहुत धीरे धीरे जहाँ पे भी आपका फ्लाई हो रहा होगा वहीं पर उतर जाएगा नीचे आराम से। तो चलिए दोस्तों मैंने आपको सारी चीज़ ड्रोन की बता दी है, अभी चलते हैं इसकी कैमरा की तरफ। तो देख सकते हैं यह है इसकी कैमरा फुटेज। तो यहाँ पर दोस्तों अगर बात करें 4000 के अंडर के ड्रोन की तो उसके हिसाब से इसकी कैमरा फुटेज काफ़ी अच्छी है, इतनी बुरी भी नहीं है। दोस्तों यहाँ पर जो इसकी कैमरा फुटेज आपको लो क्वालिटी लग रही है वो मैं आपको बता देता हूँ क्यों लग रही है। आ, इसका जो कैमरा है वो वन मेगापिक्सल का है। ये रिकॉर्डिंग 1080 पिक्सल में ही कर रहा है, जैसे कि इसकी रेजोल्यूशन आप देख सकते हैं, फ्रेम विड्थ इसकी 2048 है और फ्रेम हाइट जो है वो 1080 है। तो ये रिकॉर्ड तो 1080p पे ही कर रहा है, लेकिन आ, इसका जो कैमरा है वो वन मेगापिक्सल है, इस वजह से इसकी क्वालिटी लो आ रही है। और यहाँ पर दूसरी बात, ये 20 फ्रेम पर सेकंड पे रिकॉर्डिंग कर रहा है, तो ठीक ठाक इसकी क्वालिटी मुझे लगी है, इतनी बुरी नहीं है। कुछ अगर आप वीडियो रिकॉर्डिंग के लिए ही लेना चाहते हैं तब तो मत लीजिए, लेकिन अगर आप मज़े के लिए लेना चाहते हैं तो इस ड्रोन को ले सकते हैं, काफ़ी अच्छा है, बेस्ट ड्रोन है। हाँ, अभी लॉन्च हुआ है, बिल्कुल न्यू है और आ, सेल की वजह से ये अभी सैंतीस सौ कुछ रुपये का मिल रहा है, लेकिन अगर सेल चली जाएगी तो उसके बाद ये पैंतालीस सौ से पाँच हज़ार के ऊपर भी जा सकता है, पैंतालीस सौ रुपये का मिलेगा। लेकिन अभी ख़रीदते हैं तो आपको ये इजीली सैंतीस सौ कुछ रुपये का देखने के लिए मिल जाएगा। तो ये सेल नौ तारीख तक है, नौ तारीख से पहले अगर आप इसे परचेज़ कर लेते हैं तो काफ़ी फ़ायदा आपको मिल जाएगा। अगर आपको ये पूरी वीडियो देखने के बाद ड्रोन अच्छा लगता है तो ही परचेज़ कीजिएगा, मेरे कहने पे मत कीजिएगा, वैसे आपकी मर्ज़ी है। हाँ, मेरे हिसाब से वैसे ठीक है ये ड्रोन, इतना बुरा भी नहीं है और काफ़ी अच्छा मुझे लगा। इसकी फ़्लाइंग भी काफ़ी अच्छी है और मटेरियल क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, रेंज भी काफ़ी अच्छी है। और सबसे कमाल की जो बात है वो है इसकी पैकिंग, जो कि हमें एक इसके साथ आ, केस मिल जाता है जिसमें हम रख के इसे कहीं भी ले जा सकते हैं। दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना, और कुछ पूछना हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।